हेलो फ्रेंड्स, तो मैं सौरभ कुशवाहा स्वागत करता हूं अपने इस वीडियो में आप सभी दोस्तों का। तो दोस्तों ठंड बहुत ज़बरदस्त है और मैं यहाँ kashmir घूमने आया हूँ। तो आपको इस वीडियो में मैं रिकमेंड करता हूँ कि जब भी kashmir आएँ तो कौन से कपड़े लेकर आएँ। ब्रांड भी मैं बताऊंगा, अप्रॉक्सीमेटली आपको प्राइस भी बताऊंगा, कहाँ से आप ले सकते हैं मैं ये भी बताऊंगा। और इस वीडियो को पूरा ध्यान से सुनिएगा, बिकॉज अगर आपको kashmir घूमने आना है और ऐसी बर्फ़ वाली वादियों में आना है तो इन कपड़ों की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। सबसे पहला टिप दोस्तों, नॉर्मली हम कोशिश क्या करते हैं कि जब भी बर्फ़ वाली जगह पे हम जाते हैं तो हम एक मोटी सी जैकेट पहनना पसंद करते हैं। तो दोस्तों जो मोटी सी जैकेट होती है, हम सोचते हैं कि जितनी ज़्यादा मोटी होगी ठंड उतनी ज़्यादा रोकेगी, बट ऐसा नहीं है। क्वालिटी ऑफ फैब्रिक्स जो उसके अंदर रुई होती है, आर्टिफिशियल हो, किस तरह की कॉटन है, उसका बहुत मैटर करता है। तो दोस्तों हम यहाँ पे आए हैं और यहाँ पे माइनस थ्री से माइनस सेवन डिग्री तक जाता है gulmarg में। मैं रात को ये वीडियो बना सकता था बट अंधेरे के कारण नहीं बना पाया। तो दोस्तों मैं सुबह बना रहा हूँ और इस समय यहाँ का टेम्परेचर है माइनस थ्री डिग्री। दोस्तों यहाँ पे कौन से कपड़े पहनना चाहिए kashmir tour पे आए तो क्या करें। सबसे पहली बात, आप जाए जो मेरा ब्रांड है जिसकी मैं आपको बता रहा हूँ, और ये कहीं भी प्रमोशनल वीडियो नहीं है, मुझे इसका कोई पैसा नहीं मिला है, मैं ये अपने एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ। मुझे टोटल सिक्स डेज़ हो चुके हैं यहाँ पर, मैं उसी एक्सपीरियंस से आपको बता रहा हूँ। तो मैंने जो ख़रीदा है, मैंने ख़रीदी है एक जैकेट डेकाथलॉन से, और जिसका ब्रांड है क्योशुआ। इस ब्रांड की मैंने जैकेट पहनी हुई है। और अगर मैं आपको इस जैकेट के बारे में बताऊं थोड़ा करीब से आके, तो देखिए ये एकदम पतली जैकेट है। और जब मैंने इसको ख़रीदा था तो ये कम से कम पाँच जैकेट पूरी की पूरी हाफ के जी यानी 500 ग्राम के बॉक्स में थी। तो आप समझ सकते हैं कि अगर आप plane से आ रहे हैं तो जो वेट है वो कितना मैटर करता है। तो ये मैंने जैकेट ख़रीदी है। कभी भी यहाँ पे आप सिंगल कपड़ा नहीं पहने, चाहे कितना भी हैवी हो, आपको तीन से चार लेयर पहननी है। ये जो मैंने दूसरी लेयर पहनी हुई है ये है फ्लीस, जो आपको डेकाथलॉन में मिलेगी। ये फ्लीस भी मैंने वहीं से ली है। ये बहुत ज़्यादा गर्म है। और अगर मैं इसकी प्राइस की बात करूं फ्लीस की, तो this cost approximately four hundred rupees, three hundred to four hundred rupees की। आप ये मत सोचिए ये इनर है, नहीं, ये आपको ज़रूर पहननी है इनर के ऊपर। उसके बाद मैंने आपका जो रेगुलर इनर होता है आप वो पहनिए, वो पहना हुआ है। बीच में अगर आप चाहें तो एक नॉर्मल सी पतली सी स्वेटर भी पहन सकते हैं। और ये जो जैकेट है इसका प्राइस है थाउजेंड रुपीज़ का। मेरे पास दूसरी जैकेट है, उसका जो प्राइस है वो टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का है, जो माइनस टेन डिग्री तक सहन कर सकती है। बट फ्रैंकली बताऊं दोस्तों, ये चार लेयर, इसके बीच में मैंने एक और स्वेटर पहना हुआ था, ये चार लेयर पहनने के बाद मुझे माइनस फोर डिग्री तक महसूस भी नहीं हुआ कि यहाँ पे कोई ठंड है। दूसरी बात, ये जो कैप है मैंने वो यहाँ के लोकल मार्केट से ली है। आप डेकाथलॉन से कोई भी कैप ले सकते हैं या नॉर्मल मार्केट से ले सकते हैं। और जब भी आप यहाँ पर आए तो यहाँ के जो लोकल मार्केट है 200 टू 400 रुपीज़ के बीच में आपको एक कैप्स मिलेंगी, आप वो परचेज़ कीजिए। बिकॉज कैप यहीं से परचेज़ कीजिए, क्योंकि जिस जगह आप जा रहे हैं वहाँ पे जो चीज़ मिलती है वो उसी जगह के अकॉर्डिंगली मिलती है। सपोज़ आप मुंबई से आ रहे हैं तो हो सकता है आप ज़्यादा नहीं खरीदें, तो ये डेकाथलॉन की जैकेट अगर आपको शोरूम में नहीं मिलती है, आपके यहाँ डेकाथलॉन का शोरूम नहीं है, तो आप ऑनलाइन डेकाथलॉन की वेबसाइट पे जाके भी इसको मंगा सकते हैं। अगर आप नॉर्मल कोई भी जीन्स पहनते हैं, मैं आपको थोड़ा सा नीचे करके दिखाता हूँ। अगर आप कोई भी जीन्स पहनते हैं इस तरह की, तो इस जीन्स के अंदर आप एक पतला सा इनर वो ज़रूर लें। चाहे तो आप डेकाथलॉन से ले सकते हैं, चाहे तो आप कोई भी brand Lux Cozi, Lux Inferno या winter जो भी कंपनी है वो आप पहन सकते हैं। अंदर इनर पहनना बहुत ज़रूरी है। और दोस्तों सबसे इम्पोर्टेंट चीज़, अगर यहाँ पर आप आएँ तो मफलर के चक्कर में ना पड़ें। डेकाथलॉन आप जा रहे हैं तो ये जो आप देख रहे हैं, दिस इज़ Neck Cover, तो आप इस Neck Cover को ले सकते हैं। मफलर के चक्कर में मत पड़िए। और इससे ना केवल आपका पूरी जो नेक है यहाँ पर ठंडी हवा नहीं लगेगी, बल्कि आप इससे इस तरह से अपने कान ढक सकते हैं, अपना मुंह ढक सकते हैं। और इनकेस अगर ज़रूरत पड़ी तो डबल लेयर बना के इस तरह से आप अपने कैप के अंदर भी लगा सकते हैं। तो इसको ज़रूर लीजिए, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो मिनिमम ऊपर आपको फोर लेयर्स पहननी है। एक मोटी जैकेट मत लीजिए, क्योंकि जब आपको तेज़ धूप पड़ेगी तो एक मोटी वो जैकेट है वो भारी लगने लगेगी, और अगर आपको गर्मी लगेगी तो आप उसको उतार नहीं सकते हैं, बिकॉज आप केवल एक ही जैकेट पहने हैं। तो रिकमेंडेड है भारी जैकेट नहीं लेके आए, अच्छे ब्रांड की पतली जैकेट। अगर आप टू थाउजेंड रुपीज़ की जैकेट ले लेते हैं डेकाथलॉन की, इट्स इनफ। उसके अंदर ये आप फ्लीस ले लीजिए। टोटल कॉस्टिंग इन कपड़ों की आपको आएगी चार लेयर की हार्डली विद इन थ्री थाउजेंड रुपीज़। एक फ्लीस है फोर हंड्रेड रुपीज़ का, एक थाउजेंड रुपीज़ की जैकेट है, और आप एक नीचे का जो लोअर है वो ले सकते हैं फाइव हंड्रेड रुपीज़ का, और एक जो कैप है उसकी वो आप ले सकते हैं फोर हंड्रेड रुपीज़ की। ये सारी चीज़ें आप डेकाथलॉन से ले लीजिए, आप किसी और ब्रांड से ले सकते हैं। मैं, मैं रिकमेंड करता हूँ इसी को, क्योंकि मुझे अंदर महसूस भी नहीं हो रहा है कि यहाँ पे अभी माइनस थ्री डिग्री है।
Thank you so much. अगर कोई भी डाउट आता है किसी तरह से तो आप मेरे से क्वेश्चन पूछ लिए, कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिखें। अगर आप कोई और ब्रांड बताते हैं तो उसे कमेंट सेक्शन में आप लिख के बताइए, मैं नेक्स्ट टाइम के trip में उसी ब्रांड को पहन के जाऊंगा। Thank you so much दोस्तों, नमस्कार।